आप लोगों के मन में ये सवाल होगा कि क्या आर्य समाज मंदिर में की गई शादी कानूनी रूप से हिंदू मैरिज एक्ट के तहत मान्य होती है? बहुत सारे लोग जो love marriage करना चाहते हैं और उनके परिवार वाले राजी नहीं होते तो वो आर्य समाज मंदिर में जाकर शादी कर लेते हैं। और उसी को लेकर आजकल हमारे समाज में बहुत सवाल उठ रहे हैं, लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं कि आर्य समाज मंदिर में की गई शादी वैलिड नहीं होती, तुम्हारी शादी वैलिड नहीं है, तलाक नहीं होगा, इस शादी की मान्यता नहीं है, लड़के के ऊपर रेप का केस हो सकता है। ऐसे बहुत सारे सवाल लोगों के दिल में हैं। उसी को लेकर आज हम ये वीडियो बना रहे हैं कि आखिर सच क्या है, क्या आर्य समाज मंदिर से इशू हुआ सर्टिफिकेट उसकी कोई कानूनी मान्यता है या नहीं, शादी की कोई मान्यता है या नहीं, और शादी आखिर कैसे करे कि उसकी कोई कानूनी मान्यता हो और लड़के के ऊपर रेप का कोई झूठा आरोप लड़की के परिवार वाले ना लगा दें। इसी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं Advocate Sapna Kaushik इसमें आपको इस वीडियो में सारे प्रोविजंस बताऊंगी कि कैसे आप अपनी शादी को कानूनी कानूनी रूप से मान्यता दिलवा सकते हैं। इस वीडियो को आप एंड तक देखें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे और वीडियोस मिलते रहें। बात करते हैं हिंदू मैरिज एक्ट की, आखिर ये किस किस पर लागू होता है। तो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का सेक्शन 5 ये बताता है कि ये सभी हिंदुओं के ऊपर लागू होता है। इसमें आर्य समाज या ब्रह्म समाज या कोई भी हिंदू, सबके ऊपर ये एप्लीकेबल होता है, चाहे वो किसी भी पद्धति को मानते हो, किसी भी पूजा पद्धति को मानते हो, उनके ऊपर हिंदू मैरिज एक्ट लागू होता है। जो कोई भी हिंदू है, चाहे वो किसी भी तरीके की पूजा पद्धति को मानता है। उसके बाद बात आती है कि हिंदू मैरिज एक्ट सभी हिंदुओं के ऊपर लागू हो गया, तो फिर ऐसा क्यों है जब ये आर्य समाज के लोगों पर भी लागू होता है तो आर्य समाज मंदिर में की गई शादी के ऊपर इतने सवाल क्यों हैं? तो एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था Sunil Lora versus state of Rajasthan, जिसमें जस्टिस बीवी नागरत्ना और दूसरे जस्टिस ने ये कहा था कि आर्य समाज का ये काम नहीं है कि वो सर्टिफिकेट इश्यू करे, यानी कि उसका रजिस्ट्रेशन करे। तो क्या अगर कोई व्यक्ति आर्य समाज मंदिर में शादी करता है तो क्या उसकी कोई वैलिडिटी नहीं है? हिंदू मैरिज एक्ट का सेक्शन सेवन कहता है कि आप किसी भी पूजा पद्धति को मानते हैं, आप अपने कस्टम्स के हिसाब से, अपने रीति रिवाज के हिसाब से शादी कर सकते हैं और आपकी शादी कोर्ट में वैलिड होगी, कानूनी रूप से उसकी मान्यता होगी। अगर आपके रीति रिवाजों में ये कहा जाता है कि सप्तपदी यानी कि सात फेरे लेने कंपलसरी हैं, तो जब आप सातवां फेरा ले लेते हैं तभी आपकी शादी वैलिड होती है।
तो हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन सेवन में कहा गया है कि लड़का या लड़की अपने रीति रिवाजों से शादी कर सकते हैं और अगर उनके रीति रिवाजों में सात फेरे लेने की प्रथा है तो उन्हें सात फेरे लेने होंगे और जब सातवां फेरा कंप्लीट होगा तभी उनकी शादी की कानूनी रूप से मान्यता होगी। यानी कि अगर आपने आर्य समाज मंदिर में भी शादी की है और सात फेरे लिए हैं तो जब आपका सातवां फेरा कंप्लीट हो गया तभी आपकी शादी को कंप्लीट माना जाएगा। तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि आर्य समाज मंदिर में की गई शादी वैलिड नहीं है, वो शादी भी उतनी ही वैलिड है, लेकिन आपने सात फेरे यानी कि हिंदू मैरिज एक्ट का सेक्शन सेवन इस बात पर जोर देता है कि लड़का और लड़की जिस भी समुदाय से आते हैं उस समुदाय के रीति रिवाजों के अनुसार शादी कर सकते हैं और अगर उनके रीति रिवाजों में सात फेरे लिए जाते हैं तो जब सातवां फेरा ले लिया गया तभी शादी पूरी मानी जाएगी। इसी प्रकार से आप आर्य समाज मंदिर में अगर सात फेरे लेके शादी करते हैं और जब सातवां फेरा, फेरा लड़का और लड़की ले लेंगे तो आपकी शादी पूरी तरीके से वैलिड है। सवाल जो उठ रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा वो ये कहा कि बहुत सारे लोग आर्य समाज मंदिर में जाते हैं, सात फेरे नहीं लेते और सिर्फ सर्टिफिकेट इश्यू करवा लेते हैं, उस सर्टिफिकेट की कोई वैलिडिटी नहीं है। शादी के रजिस्ट्रेशन की बात हिंदू मैरिज एक्ट का सेक्शन 8 कहता है, यानी कि सेक्शन 7 के तहत आप शादी करते हैं कि किस प्रक्रिया से शादी की जाएगी जब आपके सात फेरे कंप्लीट हो जाएंगे। बहुत सारी जगह ऐसा होता है जहां पर सात फेरे नहीं लिए जाते तो वो अपने रीति रिवाज से शादी कर सकते हैं, लेकिन जहां पर सात फेरे रीति रिवाजों में है कि आप सात फेरे लेंगे तो वहां पर आपको सात फेरे लेने कंपलसरी हैं। तो अगर आपने आर्य समाज मंदिर में शादी की, सात फेरे ले लिए, उसके बाद रजिस्ट्रेशन जो है आपको हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 8 के तहत करवाना होता है, तब आपकी शादी पूर्ण मानी जाती है। तो आर्य समाज मंदिर में आप शादी करें उसकी पूरी वैलिडिटी है, लेकिन उसके बाद सेक्शन 8 हिंदू मैरिज एक्ट के तहत अपनी शादी को रजिस्टर करवा लें। और ये शादी का रजिस्ट्रेशन हर स्टेट के अकॉर्डिंग अलग-अलग होता है क्योंकि ये स्टेट का सब्जेक्ट होता है। तो आपके यहाँ पर हो सकता है एसडीएम के पास जाकर रजिस्ट्रेशन होता हो तो आप वहाँ पर जाएं, हिंद आर्य समाज मंदिर में शादी कर लें, सात फेरे ले लें। मेरा मतलब है सात फेरे लेने कंपलसरी हैं, आप सात फेरे ले लें, चाहे वो आप किसी मंदिर में लें या आर्य समाज मंदिर में लें, जिस भी तरीके से जिस भी रीति रिवाज से आपके यहाँ शादी होती है आप शादी करें और उसके बाद एसडीएम के पास जाकर रजिस्ट्रेशन करवा लें, क्योंकि आर्य समाज मंदिर में किए गए रजिस्ट्रेशन की कोई कानूनी मान्यता नहीं है, वो कानूनी रूप से वैलिड नहीं है।
वैलिडेशन तब होता है जब आप उसको रजिस्टर करवा लेते हैं। लेकिन शादी आर्य समाज मंदिर में अगर सात फेरे लेके की गई है तो उसे माना जाएगा और फिर आप अपनी शादी को रजिस्टर करवा सकते हैं। तो ये था पूरा प्रोसेस कि आर्य समाज मंदिर में शादी करें और फिर अपनी शादी को एसडीएम के पास जाकर रजिस्टर करवा लें। बहुत सारे लोगों के मन में सवाल है कि हमने आर्य समाज मंदिर में शादी कर ली, फिर वहां रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया। रजिस्ट्रेशन पर कोर्ट ने सवाल उठाया है कि आर्य समाज मंदिर जो होता है वो जो सर्टिफिकेट इशू कर देता है उसके ऊपर सवालिया निशान है, उसकी एविडेंट्री वैल्यू नहीं है। तो रजिस्ट्रेशन पर सवाल है, शादी पर सवाल नहीं है। दोनों के बीच बार बार आपको ये रिपीट इसलिए कर रही हूं ताकि आपके दिमाग से ये डाउट क्लियर हो जाए कि शादी पर कोई सवाल नहीं है, सवाल है रजिस्ट्रेशन पे, सवाल है उस सर्टिफिकेट पे, क्योंकि सर्टिफिकेट आपको सरकार इशू करेगी, यानी कि जो एसडीएम होता है वहां जाकर आप रजिस्टर करवाएंगे। आर्य समाज की जो संस्थाएं होती है उनके पास सर्टिफिकेट इशू करने का कोई राइट नहीं है, वो शादी करवा सकते हैं। जैसे कि कोई पुजारी होता है, जो कोई पंडित होता है, जो आपके शादी में आके जैसे मंत्र पढ़ता है और आपके फेरे करवाता है, सिर्फ उतनी ही भूमिका आर्य समाज मंदिर की भी होती है कि वो आपकी शादी कंडक्ट करवा सकते हैं, आपको फेरे दिलवा सकते हैं, उसका रजिस्ट्रेशन। जैसे कि कोई पुजारी, कोई पंडित आपको कोई सर्टिफिकेट इशू नहीं करता, और अगर कोई कर देता है तो उसकी कोर्ट में वैल्यू नहीं होती। ठीक इसी प्रकार से अगर आर्य समाज मंदिर ने भी आपको कोई सर्टिफिकेट इश्यू किया तो उसकी कोई वैलिडिटी नहीं है, सिर्फ सात फेरों की वैलिडेशन है, वो पूरी तरीके से कोर्ट में मान्य होते हैं। लेकिन उसके बाद आपको अपनी शादी को रजिस्टर करवाना होता है हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 8 के तहत। I hope आपको अब क्लियर हो चुका होगा कि आर्य समाज मंदिर में अगर आप सात फेरे लेते हैं तो वो कानूनी रूप से मान्य होते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा और किन और मुद्दों पर आप वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। धन्यवाद।